Oh, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Why you want gone? Why you want act like that? Why you
देखो ना मेरे पासपोर्ट दे ना हमें बताए और ना मेरे मोबाइल नंबर हटाए वही में लगे तुम्हारे।
हेलो दोस्तों, good morning, Radhe Radhe. I hope आप सब बढ़िया होंगे। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है हमारे YuviPatelVlogs YouTube channel में, और एक बार फिर से स्वागत है आप सबका हमारे नए व्लॉग में। तो आज मैं आ, मेरा कोई डेली व्लॉग नहीं है, मैं आज एक ऐसा वीडियो आप लोगों के सामने लाना चाह रहा हूँ, लाने जा रहा हूँ, जो कि आप लोग भी देख रहे होंगे कई दिनों से, और मैं कुछ लोगों को एक्सपोज करने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से, और मैं उन्हीं के वीडियो से उन्हीं को सच्चाई दिखाना चाहता हूँ जो कुछ लोगों को फालतू में बदनाम कर रहे हैं। आप लोगों ने देख रखा होगा, अभी आप लोगों ने वीडियो स्टार्ट होने से पहले हाईलाइट में भी देखा होगा मैं जिनकी बात कर रहा हूँ। फालतू में चंद पैसों के लिए, चंद व्यूअर्स पाने के लिए, लोग फेमस होने के लिए एक सिंपल सीधे साधे व्यक्ति को फालतू में जो है बदनाम कर रहे हैं, ट्रोल कर रहे हैं, उसको इरिटेट कर रहे हैं। अब जब किसी को फालतू में परेशान करोगे तो उसके मुंह से कभी आपके लिए गलत भी निकल सकता है, जब कंटिन्यू कोई उसके पीछे पड़ा रहता है। तो चलिए चलते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं और बताते हैं कौन झूठा है और कौन सच्चा है इस वीडियो में। और ये वीडियो है रिलेटेड शिवानी कुमारी से। तो शिवानी कुमारी को फालतू में जो बदनाम कर रहे हैं उन लोगों की सच्चाई और शिवानी कुमारी की जो भी सच्चाई है आप लोगों के सामने होगी। अभी आपको मैं हर एक क्लिप विद प्रूफ आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है। तो आइए चलते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं आज कुछ लोगों को एक्सपोज करने वाला हूँ, कुछ लोगों की हकीकत मैं आप लोगों को अपने चैनल पे दिखाने वाला हूँ। क्यों दिखाने वाला हूँ? क्योंकि मैं कई दिनों से देख रहा हूँ कि एक वीडियो वायरल हुआ था राधा दीदी का, जिन्होंने अपने चैनल पे डाला था। वो जब उनके यहाँ पे नल लग रहा था उस टाइम का वीडियो उन्होंने बना के अपने चैनल पे डाला, तो वो उनका वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हुआ। लेकिन उसके बाद क्या होता है, अब जैसे आप ऐसे मान लीजिएगा कि मैं हूँ, अभी नया हूँ, तो मुझे उतना नॉलेज नहीं है ना, तो मैं अभी उतनी कमाई कर पा रहा हूँ, उतनी क्या बिल्कुल नहीं हो पा रही है। और कोई हमसे जो मतलब यूट्यूबर अच्छा खासा है, उसके सब्सक्राइबर भी अच्छे हैं और व्यूवर्स भी अच्छे जाते हैं, तो वो हमसे कहे कि आप चैनल मैं आपका बना रहा हूँ और आप फेमस हो जाएंगे हमारे साथ में रह के, तो मैं कह देता हूँ ठीक है बना लीजिए। यही ठीक हुआ शिवानी जी के साथ में। उनकी हालत को देख के उनको जो है तरस आया ये कि चलो इनका भी कुछ भला हो जाएगा।
ये भी वीडियो में बनी रहेंगी, मेहनत मैं करूँगी। जो भी आप लोग तो ये देखते हैं कि वीडियो आया यूट्यूब की मजाक किया और ये तो सब सिंपल होता है। इस एक वीडियो बनाने के पीछे कितनी मेहनत होती है, ये जो बनाता है सिर्फ वही जानता है। पहले वीडियो को शूट करना, ठीक है, इतने सारे लोगों के बीच बीच में, फिर उसको हर एक point to point, second by second उसको एडिट करना, उसके पीछे कितनी मेहनत होती है। जो एडिट करता है, मैं भी एडिट ही करके डालता हूँ तो मुझे पता है कि कितनी मेहनत लगती है। और वो वीडियो जैसे ही वायरल होता है, शिवानी जी अब उस वीडियो के पैसे हों या उन्होंने अपनी जेब से दिए हों या कुछ भी हो, जो भी हो, उन्होंने कुछ पैसों से राधा दीदी के यहाँ पे नल लगवा दिया। राधा दीदी जो है कुछ टाइम पहले पानी भरने के लिए जाती थी कम से कम एक या डेढ़ किलोमीटर की दूरी पे। तो ये ऐसे हालात देखकर शिवानी जी ने उनकी हमेशा हेल्प की, हमेशा हेल्प करी। और राधा दीदी भी आज तक शिवानी जी के गुण गाती थी हमेशा। कोई भी काम होता था तो शिवानी जी के काम आती उनके, कोई भी, यहाँ तक कि उनकी जो लड़की है रश्मि, रश्मि की शादी में भी काफ़ी हद तक उन्होंने, काफ़ी हद तक शिवानी जी नज़र आई और शिवानी जी ही हेल्प की उनकी। वो भी मैं आपको क्लिप दिखाऊंगा आगे, ठीक है। और मैं अभी आप लोगों को एक क्लिप दिखाने वाला हूँ जिसमें अभिषेक भैया हैं एक, जो शिवानी जी के साथ में रहते हैं, वो विद प्रूफ दिखा रहे हैं कि जब ये राधा दीदी ने विवाद खड़ा कर दिया कि मेरा चैनल खुद अपने फ़ोन में चलाते हैं और वो अपना नंबर भी लगा रखी हैं, अपना अकाउंट भी लगा रखी हैं। ऐसा सुनते ही शिवानी जी और अभिषेक भैया जाके उनके घर पे एक मिनट का पूरा पूरा उन्होंने वीडियो बनाया है। मैंने पूरा वो वीडियो देखा भी है। उन्होंने वो क्लिप मैं अभी आपको आगे दिखा रहा हूँ। तो उन्होंने पूरा वीडियो उनका जो है यूट्यूब चैनल का ईमेल, अकाउंट और नंबर, पासवर्ड सब राधा दीदी को विद प्रूफ सौंप दिया है। ये आप लोग पहले आगे ये क्लिप देखिएगा, उसके आगे मैं आप लोगों को बताता हूँ।
राधा देवी की आईडी खुली है अभी हमारे में, अब हम अपने से हटा दे रहे हैं, ठीक है। उनके हमने खोला ही दी है, अब अपने से हटा दे रहे हैं, ठीक है। ये हम मेल पे गए, ये इनकी आईडी खुली है, ये हम सेटिंग पे गए और ये हम इनकी ये मेल है केसरी असालतगंज, ये पे गए, ये थ्री डॉट पे गए, मैनेज अकाउंट, गूगल पे गए और केसरी असालतगंज पे गए, थ्री डॉट पे गए और remove account, remove account, final finish. चलो गो अकाउंट यहाँ से, ठीक है। एक तैतालीस पे हमने इनको पासवर्ड दिया, एक सैंतालीस पर इन्होंने रिकवरी फोन चेंज किया। ये देखिए मेल है, ये सारे ऑफिशियल मेल है। एक पचास पे इन्होंने पासवर्ड चेंज किया है, एक तैतालीस पे हमने पासवर्ड बताया, फिर पासवर्ड इन्होंने एक पचास पे चेंज किया है। और फिर ये मेल देखिए, एक छप्पन पे रिकवरी ईमेल वाज चेंज, फिर रिकवरी ईमेल भी इन्होंने चेंज।
तो आप लोगों ने देख लिया ना कि वीडियो में अभिषेक भैया और शिवानी शिवानी जी ने दोनों लोगों ने मिलके उनका वीडियो उनको वापस कर दिया, ठीक है। और वो वीडियो में ये भी दिखा रहे हैं कि किस टाइम पे उन्होंने दिया है, किस डेट को दिया है। और ये घटनाएं जो हैं उनती लास्ट उनतीस डेट से इकतीस डेट के बीच में सारी हुई हैं। इन उनतीस से इकतीस डेट के बीच में राधा दी ने इतना मतलब विवाद खड़ा कर दिया, इतने चैनलों पे वीडियो आए हैं बैक टू बैक शिवानी जी के, और इतना उनको ट्रोल किया गया, इतना परेशान किया गया है। मैं सारे वीडियो देखा हूँ और आप लोगों को एक सच में सुनाऊंगा जो अभिषेक भैया ने कॉल पे बात की है राधा दीदी से। राधा दीदी जो है दोनों तरफ जो है चल रही हैं, दोनों तरफ का गेम खेल रही हैं। एक तरफ ये कि आठ नौ दस चैनल पे जो भी वीडियो इन्होंने डलवाए, बनाए, अपने बनवाए राधा जी ने, तो उधर उसमें शिवानी जी की एकदम धड़ल्ले से बदनामी कर रही हैं, ठीक है। और जो यूट्यूबर्स हैं राधा जी के साथ में, और ये जो फालतू के अफवाहें फैला रहे हैं फेमस होने के लिए या कुछ भी जो भी हो, वो भी उनके साथ में वीडियो बना बना के तरह तरह के वीडियो डाल रहे हैं शिवानी जी के बदनाम करने के लिए। और इधर कॉल पे जो बात करी है अभिषेक जी से, उसमें राधा जी अपने आप खुद अपने मुंह से माफ़ी मांगते हुए आप लोगों को सुनाई देंगी। प्लीज़ आप लोग ये जो है कॉल रिकॉर्डिंग सुनिएगा, उसके बाद मैं आपको आगे बता
आपने पासवर्ड मांगो, हमने पासवर्ड दो आपका।
हाँ दो।
फिर आप ऐसे वीडियो क्या बनवा रहे हो? ये गलत आपने बोलो कि नहीं बोलो, ये बताओ,
हम्म,
बोलो कि नहीं बोलो?
हम्म,
अब ये चीजें दीदी, जब सब कुछ हम अपने अपने
ठीक है तो गलती महसूस कर रहे हैं और तुम सब माफी मांग रहे हैं हमसे गलती हो गई लेकिन अब ऐसी गलती तुम्हें दोबारा नहीं मिली है हमारी।
दीदी आप अपनी इमेज खराब कर रहे हैं।
ठीक।
सुन लिया आप लोगों ने, देख लिया कॉल रिकॉर्डिंग में आवाज़ सेम टू सेम राधा दीदी है नहीं है। अभिषेक भैया खुद अपने मुंह से, मैं थोड़ा सा पहले का क्लिप इसलिए कट करके लगाया हूँ ताकि आप लोगों को ये डाउट ना रहे कि ये कॉल रिकॉर्डिंग किसी दूसरे की है। उसमें राधा दीदी खुद बोल रही हैं कि आज के बाद ऐसा कोई वीडियो आपको देखने को नहीं मिलेगा, मैं माफ़ी मांगती हूँ, क्षमा चाहती हूँ, जो भी हुआ उसे आप लोग भूल जाओ, जो जो भी बोला है उन लोग उन्होंने आप लोगों ने सुना होगा। अब यहाँ पे आगे आप लोग आप लोगों को मैं ये दिखाने वाला हूँ कि राधा दीदी दो तरफा खेल कैसे खेल रही हैं। शाम को ने अभिषेक भाई से और शिवानी जी से इन्होंने माफ़ी मांगी, कॉल रिकॉर्डिंग के थ्रू कॉल पे जो है इन्होंने माफ़ी मांगी कि आगे से कोई वीडियो नहीं आएंगे। दूसरे दिन सुबह, अगली सुबह जब जाते हैं अभिषेक भैया और शिवानी जी इनके घर पे, तो जब इनसे प्रूफ मांगते हैं ना कि आप प्रूफ दिखाइए कि हमारे पास अब आपका कौन सा चैनल है, कौन सा अकाउंट है, कौन सा नंबर मैंने अपना लगा रखा है, आपको मैंने सारा कुछ दे दिया है, तो राधा जी का जो है बोलना एकदम बंद हो जाता है और चीखना चिल्लाना शुरू कर देती हैं। वही उनके मगरमच्छ के आंसू। आप लोग क्लिप देखिएगा ये।
हैं? कि तुम हमने तुम्हें पूरा प्रूफ दे दो, तुम मेरा दाना तुम्हें अगर जलन है तो हमें जा कह दो कि हमें आईडी दे दो, तुम दोबारा ले जाओ।
जब आरोप आप लगा रही हो, दिखा फोन दिखा फोन दिखा फोन दिखा फोन दिखा फोन दिखा
बस।
जो देखो तुम्हें पास तुम्हें पासवर्ड दो ना अब हमने ये बताओ।
दिखा।
पास
सबका दिखा चुके हैं, ये इनने पासवर्ड चेंज करे, रिकवरी मेल चेंज करी है, अब झूठी आरोप लगा रही हैं ये।
रहे हैं बताओ।
जवाब दो ऑडियंस को, जवाब दो, आपके पास कोई जवाब नहीं है।
पचहत्तर का जवाब नहीं है।
जब सब कुछ आपको तीस तारीख की दोपहर मिलेगा तो इकतीस तारीख को क्यों बदनाम किया हम लोगों को? इस चीज का आंसर दो आप।
लगा दे जा मैं आगे छुआ दे माचिस, लगा दे मैं आगे। छुआ कि हमारा प्रूफ नहीं दिया।
करो जाके, जाओ जाओ।
हमारे खिलाफ आपकी दूसरी कोई वीडियो आ गई कानूनी कार्रवाई करें, हर एक चीज दे चुके हैं हम।
ये घड़ियाल के तरीके रोने से काम नहीं चलता।
देख लिया, जब किसी के पास कोई प्रूफ है नहीं तो टॉपिक चेंज करने के चक्कर में रहते हैं। राधा दीदी जो है तुरंत टॉपिक बदल दी, तुरंत टॉपिक बदल दी और तरह तरह की बातें उनकी जो घर में जो तिरपाल वगैरह पड़ा है उनसे कह रही हैं लो माचिस ये आग लगा दो, वो कर दो, हमने पूरा क्लिप देखा है। और आप लोगों को अगर वो पूरा वीडियो देख, देखना है तो शिवानी जी के ऑफिशियल उनका चैनल है एक, ShivaniKumariOfficial, सर्च कीजिएगा और उनके चैनल पे आप देख लीजिएगा। और यहाँ तक कि अभी तक सब बढ़िया चल रहा था, राधा दीदी और शिवानी कुमारी और उनकी शिवानी कुमारी की जो दीदी हैं जो घर ही पे रहती हैं, उनकी राधा दीदी जो है बहुत घनिष्ठ मित्र हैं, उनकी मित्रता बहुत पक्की थी। अब शिवानी जी की दीदी और उनकी जो मित्रता, अब तो हमें तो नहीं लगता कि कभी वो लोग मिलेंगे एक दूसरे से। और राधा जी को जो भड़काया गया है, कुछ लोगों ने उनको भड़काया कि आपके नाम से चैनल चला रही हैं, पैसा इतना आ रहा है, आपको कुछ दे ही नहीं रही हैं। मैंने देखा है आप लोगों को, आप लोग खुद भी देख सकते हैं, मैंने शिवानी जी का चैनल आप लोगों को बता दिया है आप, और मैं अपने डिस्क्रिप्शन में भी उनका लिंक दे दूँगा, आप चैनल उनका देख सकते हैं। चैनल पे जाके वो वीडियो, उस वीडियो में जो पहला वीडियो उनका वायरल हुआ उसमें शायद दो या तीन रुपए का मोनेटाइजेशन हुआ है। अभिषेक जी जो है पूरा साफ दिखा रहे हैं विद प्रूफ और बता भी रहे हैं। और अगर मैं यहाँ तक अगर बात करूँ शिवानी जी की, तो शिवानी जी मुझे तो नहीं लगता है कि वो दिल की इतनी बुरी है। मैं शिवानी जी का तब से फॉलो कर रहा हूँ शिवानी जी को, जब वो फेमस हुई थी टिकटॉक वीडियो से, हेलो फ्रेंडा का वीडियो इन्होंने डाला था।
और एक ऐप चला था वीगो वीडियो, शिवानी जी को खुद भी पता होगा, आप लोग भी कई सारे लोग जानते होंगे। तो उन ऐप में मैं इनको फॉलो करता था और यूट्यूब चैनल भी जब से इन्होंने ओपन किया तब से मैं इनको फॉलो कर रहा हूँ। और इनके हर एक जो एल्बम निकलती है वो मैं एल्बम भी पूरी इनकी मैं सुनता आ, सुनता हूँ, देखता हूँ सॉन्ग। शिवानी जी जिस सिचुएशन से गुजर के आई हैं, निकल के आई हैं, वो सारी दुनिया, सारे यूट्यूबर्स को भी पता है। जो भी लोग इनकी बदनामी कर रहे हैं उनको भी पता है कि शिवानी जी का की कंडीशन जो कैसी थी, किस कंडीशन से वो निकल के आई हैं। तो वो क्यों किसी दूसरे गरीब व्यक्ति को जो है उसको दुख पहुंचाएंगी, उसको हानि पहुंचाएंगी। आज तक शिवानी जी जो है राधा दीदी के साथ बनी रहीं। और राधा दीदी की जो लड़की है रश्मि, सेवन या एट, हाँ सात या आठ महीने पहले उसकी शादी हुई है। तो उस वीडियो को भी आप लोग, आपको मैं अभी दिखाऊंगा। उस वीडियो में भी शिवानी जी किस तरह से हमेशा साथ रही हैं राधा जी के साथ में, और उनसे उनकी हर तरीके से मदद की है, फाइनेंशियल भी और फिजिकली भी।
इनकी बिटिया को ब्याह हुआ है, अरे राधा जी है। कितने बढ़िया लग रहे पीतर के।
शिवानी है सबरे बर्तन देख लियो। कमान वालो है नहीं, सबरो ब्याह शिवानी ने करो है। शिवानी ने इलाज कराओ, कोई कमान वालो है नहीं है, जई मारा ब्याह जल्दी जल्दी करे दे रहे हैं। शिवानी न जाती तो जियो ना पाते।
<laughs> ये कैसी बात है करते हमने कहा इनके सबके भागन को है।
और का बात बीमार रहते एक मारा जल्दी जल्दी करे दे रहे, पता नहीं कब मर जाए।
अरे ऐसे कैसे मोड़ी ब्याह करो, अपनो दमान के ढिंगा रहा, हमारे ढिंगा रहा, सबके ढिंगा रहा, तुम्हारी जिंदगी पार हो जी। और का तो तुम रो का आई हैं? रो ना,
मर जाते पानी नहीं पूछ पाते तुम ठीक ना कराती।
अरे ऐसे ना कहो, सब हो जा। <laughs> रो ना, चुप हो जा।
मतलब खुद तो अपना फिजिकली का मतलब ये कि खुद तो वहाँ पे उपस्थित ही रहीं शादी के दौरान, सुबह से लेके शाम तक, बारात आने से बारात विदाई तक, और फाइनेंशियल भी उनकी जो है हेल्प करी उनकी लड़की की शादी करने। और, और आप लोग कैसे मतलब कह सकते हैं कि शिवानी जी झूठी हैं और राधा जी को इतना वो कर रही हैं, परेशान कर रही हैं। राधा जीजी जो हैं उनकी चंद पैसों के लालच में दूसरों के भड़काने में आ गई और अपनी पता नहीं कितने सालों की फ्रेंडशिप और इतना बढ़िया घर से आना जाना उनका था, और क्या ही बोले उनके बारे में। दो मुहा हैं वो, मतलब उनके मगरमच्छ के आंसू हैं। फेमस होने के लिए, सबके दिलों में मतलब जगह बनाने के लिए दूसरे को बदनाम करके, मतलब शिवानी जी को बदनाम करके खुद फेमस होना चाहती हैं।
तो एक कहावत कही गई है ना, जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है ना, वो खुद उसी गड्ढे में गिरता है। और आप लोगों को एक एक क्लिप में दिखा रहा हूँ, वो क्लिप इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि शिवानी जी जैसे गुस्से में कुछ थोड़ा बहुत इधर उधर बोल दिया ऐसा वैसा राधा जी के बारे में, तो जो बुरा भला बोला वो क्लिप काट के एडिट करके वीडियो में दिखाई गई। उसी तरीके से मुझे एक वीडियो अभी मैंने देखा है, मैं उन भाई साहब का नाम नहीं लूँगा, आप लोगों के सामने उनका छोटा सा क्लिप ज़रूर दिखाऊंगा। अगर आप लोगों को, आप लोग उनका वीडियो देखते होंगे या देखा होगा तो आप लोग खुद ही जान जाएंगे कि वो भाई साहब कौन है। पहले ये क्लिप देखिए।
कितनी हेल्प की और हमारे साथ में ही ऐसे बोल नहीं, यानी कि ये लोगों का यानी कि सही में कहना है कि ये सच में नागिन है।
का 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 खाए तो नहीं लो नागिन बन के।
आप नागिन ही रहोगी। हाँ बढ़िया है, आप खा ही लोगे और हम जा रहे हैं, आज के बाद में तुम्हारे घर नहीं आएंगे।
हाँ कबहू ना आइयो, कबहू ना आइयो, जाओ जल्दी जाओ, जल्दी जाओ,
हाँ हम देख देख सकते हैं इनकी बेटी की भी क्या है तेवर हैं। इनको भी सोचना चाहिए कि हमने यानी कि चैनल दिया है तो ठीक है, आपके घर नहीं आएंगे, कोई बात नहीं। सच में लोग कहते हैं कि तुम नागिन हो, बेकार की हो।
जल्दी।
देख ली क्लिप। क्लिप में ये बोलता है कि राधा जी आप नागिन हो, नागिन ही रहोगी, आपका कुछ नहीं हो सकता और आपसे जो भी हो सकता है आप कर लीजिए, आप हमारा घंटा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। तो ये बोला मजाक में है, ठीक है। आप लोग ये भी इसका जो है वीडियो आप लोग देख सकते हैं। आप लोग इसका ये जो भाई साहब हैं इनके इनके फेस से तो आप लोग पहचान ही गए होंगे इनको, ठीक है। आप अगर इनको पहचान गए हैं तो आप इनके चैनल पे जाके इनका ये वीडियो देख सकते हैं। लास्ट में कहना सिर्फ ये है कि चंद पैसों के लिए, चंद व्यूअर्स बढ़ाने के लिए और फेमस होने के लिए किसी दूसरे को बदनाम करना ये तो गलत बात है ना। और शिवानी जी को कौन नहीं जानता है। अगर शिवानी जी इतनी बुरी होती ना तो उनके आज की डेट में फोर्टीन प्लस, उनके दो शायद तीन चैनल हैं मैंने देखा है, फोर्टीन प्लस उनके सब्सक्राइबर हैं, फोर्टीन प्लस फोर्टीन पॉइंट एट करके कुछ उनके सब्सक्राइबर हैं ShivaniKumariOfficial पे, जिस पे वो व्लॉग डालती हैं। और दूसरा एक चैनल है इनका आर एस म्यूजिक करके, उस पे ये सिर्फ अपने एल्बम्स के वीडियोस डाल अप्लाई करती हैं। तो आप लोग उस पर भी इनके कुछ चार, चार लाख प्लस करके सब्सक्राइबर हैं। अगर ये इतनी बुरी होती, इतनी दिल की गंदी होती, तो इनको लोग लाइक क्यों करते हैं, इनसे लोग इनको प्यार क्यों देते हैं, क्यों इनको फॉलो करते हैं। और आप अगर आप भी फेमस होना चाहती हैं, राधा जीजी से मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है, कि आपकी हालत को देख के कभी आपसे भी बुरी हालत थी शिवानी जी की? ये आप उनके पड़ोस में रहती हैं, गांव में रहती हैं, आपको खुद पता होगा। कभी को आपसे भी बुरी हालत थी शिवानी जी की? तब से मैं उनके वीडियो देख रहा हूँ, जब उन्होंने फेमस उनका वीडियो जो आया था, जो मैंने अभी आप लोगों को बता रखा है, हेलो फ्रेंडा करके डाला था टिकटॉक वीडियो में। कभी को ऐसी हालत थी शिवानी जी की कि इनके पास खुद की साइकिल नहीं होती थी कुछ लाने ले जाने के लिए। और आज जब वो इतना फेमस हो गई हैं, इतना वायरल होते हैं उनके वीडियो, इतना लोग पसंद करते हैं और इतना सब कुछ है उनके पास, लेकिन आज भी उनके अंदर ज़रा सा भी घमंड नहीं है। अगर घमंड होता तो गांव के लोगों के बीच में जो हंसी मजाक करती रहती है ना, किसी से वो बोलेंगी नहीं, बात नहीं करेंगी। और राधा जी जी आपको तो जो फेमस होते ही वो अपने घर से बाहर निकाल लेती। ये आप क्यों बोल रही हैं? उनके अंदर घमंड आज भी नहीं है और ना ही कभी था और ना ही होगा। और आज मैं फिर से ये कह रहा हूँ कि अगर आप अपनी गलती अभी भी मान रही हैं, आप दिल से उनसे माफ़ी मांगेंगी ना, दिल से आप उनको अपना समझेंगी, अपना मानेंगी, उनसे माफ़ी मांगेंगी तो आज भी वो आपको अपनाएंगी। लेकिन प्लीज़ आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि फालतू में क्या शिवानी जी क्या मैं हर एक व्यक्ति से ये हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि किसी को भी ऐसे बदनाम नहीं करना चाहिए। राधा दीदी ने उन, उनकी माँ के बारे में बोला कि उनकी ये एक बहुत गंदी आदत है। एक यूट्यूबर ने, एक यूट्यूबर भाई साहब ने ये भी उनको मतलब ये एक छोटी सी क्लिप, सिर्फ उतनी क्लिप काट के दिखा दी कि उनकी मम्मी जो है चुनौती बट रही हैं और देखो बीमार रहती हैं फिर भी वो चुनौती खा रही हैं। अब ये शिवानी कुमारी के ऑफिशियल जो उन्होंने चैनल बना रखा है, आप लोग वहाँ पे जाके देख सकते हैं। जब चुनौती वो खा रही हैं तो शिवानी जी मना नहीं कर रही हैं कि मम्मी आप इतना बीमार रहती हैं, आप मत खाया कीजिए। लेकिन आप ही बताएं, आपके घर में कोई बुज़ुर्ग है, मम्मी पापा या कुछ भी, कोई भी, वो चुनौती खा रही हैं, गुटखा खा रही हैं शुरुआत से, तो कभी कभार अगर खा ली, बीमार जैसे हो रही हैं, कभी कभार उन्होंने खा ली, आप उनको मारने तो लग नहीं जाएंगे, मुंह से ही मना कर सकते हैं। तो भैया ये फालतू की अफवाहें फैलाना बंद कर दीजिए।
तो दोस्तों कुल मिला के जो है इमोशनली ब्लैकमेल किया जा रहा है शिवानी जी को, जो कि बिल्कुल गलत है। और मैं राधा जीजी के ख़िलाफ़ भी नहीं हूँ, मैं उनकी कोई बुराई भी नहीं कर रहा हूँ, कोई निंदा नहीं कर रहा हूँ। मैं बस ख़िलाफ़ उनके काम के हूँ, जो वो काम कर रही हैं। जो फालतू में शिवानी जी को बदनाम कर रही हैं, उनके ख़िलाफ़ वीडियो बनवा रही हैं हर एक चैनल पे, तो उसके ख़िलाफ़ हूँ मैं। मैं अभी भी कह रहा हूँ और इससे अभी पहले भी कुछ आपके वीडियो में मैं पहले भी कह चुका हूँ कि अगर आप अभी भी माफ़ी मांगे तो शिवानी जी अभी भी आपको अपनाएंगी, जैसे आपके साथ पहले वो रहती थी, बर्ताव करती थी, उसी तरीके से बिहेव करेंगी। तो मेरा सभी से यही कहना है, जो भी यूट्यूबर्स हैं और राधा जीजी से भी यही कहना है कि प्लीज़ आप लोग ये सब करना बंद कर दीजिए। बेवजह किसी को सताना सही नहीं है, बेवजह किसी को परेशान करना और उसकी बेइज्जती करना ये सही नहीं है। आप खुद से मेहनत कीजिए, खुद से उठिए, खुद से आसमान की बुलंदियों तक जाइए, कोई आपको पकड़ नहीं रहा है। लेकिन दूसरों की जो है बदनामी करके आप लोग, ये हमें नहीं लगता है दो चार से व्यूअर्स ज़्यादा हो जाएंगे, हैं, दो चार दो चार छः आपके सब्सक्राइबर बढ़ जाएंगे, बस इससे ज़्यादा तो कुछ होने वाला नहीं है। किसी की इज्जत उछाल के आप लोगों का, आप लोगों को क्या मिल जा रहा है? तो राजा, राधा जीजी और जितने भी यूट्यूबर भाई हैं उन सभी से मेरा यही कहना है कि भाई और राधा जीजी प्लीज़ आप लोग ये मत कीजिएगा, क्योंकि शिवानी जी का करेक्टर जो है वो बहुत साफ़ सुथरा है जहाँ तक मुझे पता है, और वो कभी भी किसी गरीब और किसी गरीब हो या अमीर हो, किसी के साथ भी वो ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि उनके अंदर घमंड नाम की एक भी चीज़ नहीं है।
आशा करते हैं आप लोगों को सच्चाई पता चल गई होगी इस वीडियो के माध्यम से। आप लोगों से भी निवेदन है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, comment करें और उन लोगों तक पहुंचाएं जो लोग शिवानी जी को झूठा बोल रहे हैं, झूठा साबित कर रहे हैं। आशा करते हैं आप लोगों को आज की ये वीडियो हमारी अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर comment करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ख्याल रखिए अपना और अपनी फैमिली का। मिलते हैं ऐसे को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।